जिला कठुआ के एस एस पी डॉक्टर शैलेंद्र मिश्रा ने पत्रकारों से वार्ता के दौरान जानकारी देते हुए बताया कि बीते वर्ष सौ से अधिक युवाओं को जम्मू कश्मीर पुलिस में बतौर एस पी ओ भर्ती के बाद इंटरनेशनल बॉर्डर आई बी के दस किलोमीटर दायरे के युवाओं के लिए एक विशेष भर्ती प्रक्रिया शुरू की जा रही है। एस पी ओ के नवासी पदों के लिए अधिसूचना जारी कर दी गई है, जिसके तहत सत्ताईस जनवरी से आवेदन फॉर्म जिले के दो जगहों हासिल किए जा सकते हैं। आवेदन के लिए पांच फरवरी अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। जम्मू राष्ट्रीय बजरंग दल के प्रदेश अध्यक्ष की अगुवाई में वेब सीरीज तांडव के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने आरोप लगाया कि इस तरह की सीरीज या फिल्में बनाकर लगातार हिंदू धर्म का अपमान किया जा रहा है। ये हिंदू समाज कभी बर्दाश्त नहीं करेगा। उन्होंने केंद्र से इस तरह की फिल्में और वेब सीरीज बनाने पर सख्त कानून बनाने की अपील की और वेब सीरीज तांडव को बैन करने की मांग की। जम्मू में जे डी यू द्वारा एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। अपने संबोधन में मिर्जा साजिद हुसैन बेग सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि जम्मू में जे डी यू द्वारा ड्रग अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। हमारा उद्देश्य यू टी जम्मू कश्मीर में से ड्रग को खत्म करना है। वहीं उन्होंने जम्मू से ड्रग माफियाओं को चेतावनी दी कि युवाओं को इस नशे के दलदल में ना गिराएं और अपनी हरकतों से बाज आएं, नहीं तो अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहे। दिल्ली की सीमाओं पर तीन कृषि कानूनों के खिलाफ बीते पचपन दिनों से जारी आंदोलन के बीच केंद्र सरकार और किसान संगठनों के दसवें दौर की बातचीत जारी है। सरकार इस बैठक में किसानों से गणतंत्र दिवस पर ट्रैक्टर रैली न करने का अनुरोध करने के साथ ही फिर से कानूनों के प्रावधान पर चर्चा का प्रस्ताव देगी। कश्मीर घाटी में आतंकवाद के दौर में घाटी के मंदिरों को काफी नुकसान पहुंचा है। वहीं कश्मीरी पंडितों के मंदिरों, धार्मिक स्थलों और संपत्ति पर अब भी अतिक्रमण का क्रम जारी है। इन सब बातों से कश्मीरी पंडित समाज रोष में है। पंडित प्रेमनाथ मेमोरियल ट्रस्ट के महासचिव शादीलाल कौल ने कहा कि कश्मीर घाटी में स्थित मंदिर और हिंदुओं के दूसरे धार्मिक स्थलों के संरक्षण के लिए अब मंदिर बिल लाना चाहिए। उन्होंने केंद्र सरकार व यू टी जम्मू कश्मीर प्रशासन से गुजारिश की कि घाटी के मंदिरों व हिंदुओं के दूसरे धार्मिक स्थलों को सुरक्षित करने के लिए मंदिर बिल लाया जाए। कश्मीर घाटी के श्रीनगर के प्रेस एनक्लेव में Agrostology division Kashmir department of forest के कर्मचारियों द्वारा अपनी मांगों को लेकर प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने आरोप लगाया कि दो हज़ार सत्रह से हमारे रुके हुए वेजेस जल्द से जल्द रिलीज किए जाएं। वहीं इन लोगों ने आरोप लगाया कि file chief conservator of forest के दफ्तर पर पिछले आठ महीनों से बंद पड़ी है, जिस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। उन्होंने चेतावनी दी कि अगर जल्द मसले का हल नहीं निकला तो पूरे कश्मीर संभाग के कर्मचारी सड़कों पर आकर विरोध प्रदर्शन करेंगे।
एकजुट जम्मू यूथ विंग द्वारा जानीपुर मेन चौक में तांडव वेब सीरीज के विरोध में जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शन की अगुवाई कर रहे अजय सिंह सैनी ने कहा कि तांडव वेब सीरीज में हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया गया है, भोलेनाथ का अपमान किया गया है, मजाक उड़ाया गया है। ये वेब सीरीज धर्म विरोधी, राष्ट्र विरोधी और दलित विरोधी है। वेब सीरीज सनातन धर्म का अपमान कर रही है। वहीं इन लोगों ने कहा और मांग की कि इस वेब सीरीज को जल्द से जल्द बैन किया जाए और वेब सीरीज के लिए अलग से सेंसर बोर्ड बनाया जाए। कश्मीर घाटी के गुपकार अलायंस के सदस्य और अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष मुजफ्फर शाह ने एक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि सज्जाद लोन के गुपकार गठबंधन से अलग होने से गुपकार अलायंस को कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमने अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के दोबारा बहाली जैसे बड़े कारण के लिए गठबंधन बनाया है। जम्मू में यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने रिपब्लिक India टीवी के एडिटर अर्नब गोस्वामी पर पुलवामा हमले पर व्हाट्सएप चैट के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। वहीं उन्होंने आरोप लगाया कि ये गद्दार देश के अंदर हैं और हम चाइना और Pakistan को दोष देते हैं। इन राष्ट्र विरोधियों को फांसी पर लटका देना चाहिए। वहीं उन्होंने अर्नब गोस्वामी का पुतला भी फूका। पूरे देश विदेश में आज श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का प्रकाश उत्सव बड़े हर्षोल्लास और धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। बड़ी तादाद में सिख समुदाय के लोगों और अन्य धर्मों के लोगों द्वारा देश विदेश के गुरुद्वारों में माथा टेक सुख शांति और भाईचारे की अरदास की गई। जम्मू में भी गुरुद्वारे और आसपास के इलाकों में धर्ममय हो गए। बड़ी संख्या में सिख समुदाय द्वारा गुरुद्वारों में माथा टेका गया। नौशहरा के ऐतिहासिक गुरुद्वारा छठी पातशाही में गुरु गोविंद सिंह जी का प्रकाश उत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया गया। दूर दूर से संगत ने गुरुद्वारे माथा टेका और सुख शांति की कामना की। वहीं रागियों द्वारा शब्द कीर्तन भी किया गया। सभी धर्मों के लोगों ने एक साथ मिल बैठकर लंगर खाया और एकता भाईचारे का पैगाम दिया। कश्मीर घाटी के श्रीनगर में गुरुद्वारा छठी बादशाही रैनावारी में श्री गुरु गोविंद सिंह जी का प्रकाश उत्सव श्रद्धा और अकीदत के साथ मनाया गया। सिख समुदाय के साथ अन्य धर्मों के लोगों द्वारा माथा टेक सुख शांति की अरदास की गई। वहीं बाद में सभी ने साथ मिलकर लंगर का प्रसाद चखा। अगर हम यूटी जम्मू कश्मीर के एक सड़कों की बात करें तो बहुत बहुत खस्ता हालत है। वहीं जिला राजौरी के बुद्दल से गब्बर तक पांच किलोमीटर सड़क की स्थिति बहुत ही दयनीय और खराब स्थिति में है। बरसात के दिनों में सारा पानी लोगों के खेतों या घरों में घुस जाता है। सड़क किनारे नालियां तक नहीं बनाई गई। इस पांच किलोमीटर इलाके में चार गांव पड़ते हैं। ये गरीब और मजदूर तबके के लोगों के गांव हैं। तभी सरकार की नजरें इनायत यहाँ नहीं होती। इलाके के लोगों ने उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से अपील की कि इसमें हस्तक्षेप कर सही कार्रवाई करें।
जम्मू में All J and K home guard welfare association के कर्मचारियों द्वारा जम्मू के राजभवन के बाहर अपनी मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शनकारी कर्मचारी हाईकोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने की मांग कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सत्ताईस सौ रुपए में गुजारा कैसे होगा, कैसे बच्चों की पढ़ाई लिखाई पालन पोषण किया जाए। सालों से मांग कर रहे हैं परंतु हमारी कोई सुध नहीं ले रहा है। जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल द्वारा आयोजित जम्मू कश्मीर प्रीमियर लीग का के के हक्कू एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में आगाज हुआ। इसका उद्घाटन उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किया। वहीं उन्होंने भाग लेने वाले खिलाड़ियों को शुभकामनाएं दी। इस प्रीमियर लीग में खिलाड़ी फुटबॉल, हॉकी, कबड्डी और वॉलीबॉल में भाग लेंगे। फुटबॉल में बारह टीमें, हॉकी, कबड्डी और वॉलीबॉल में छह छह टीमें भाग ले रही हैं। जम्मू में डोगरा फ्रंट के नेताओं और कार्यकर्ताओं द्वारा वेब सीरीज तांडव के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने वेब सीरीज पर हिंदुओं की भावनाओं के साथ खिलवाड़ और हिंदू देवी देवताओं का अपमान करने पर भारी रोष प्रकट किया और इस सीरीज को तुरंत बैन करने की मांग की। श्रीनगर के के सी सी एंड आई के अध्यक्ष शेख आशिक द्वारा पोलोव्यू कार्यालय में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि कश्मीर की आर्थिक स्थिति अभी भी पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बराबर है। वहीं उन्होंने जम्मू चैम्बर्स की नई टीम का स्वागत किया। उन्होंने कश्मीर में भी मार्च तक इलेक्शन करा दिए जाएंगे, इसका आश्वासन दिया। वहीं उन्होंने प्रशासन से जम्मू कश्मीर श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग के मुद्दे को जल्द से जल्द हल करने की मांग की।